दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे जो दहेज के झूठे मुकदमे होते हैं 498A, 406 IPC के अंडर, उसमें जनरली देखा जाता है कि फैमिली मेम्बर्स को और बुज़ुर्ग पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को और सिबलिंग्स को, सबको पार्टी बना लिया जाता है, एक्यूज्ड बना दिया जाता है और उनको हर कोर्ट डेट पे जो कोर्ट हियरिंग्स हैं उनको फेस करना पड़ता है। तो कैसे वो अपनी पर्सनल एग्जम्पशन उसमें ले सकते हैं जो फैमिली मेम्बर्स हैं और इसके ऊपर क्या लॉ है, इसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो नॉर्मल ट्रेंड सबसे पहले डिस्कस करें तो क्या होता है, four ninety eight A four zero six के जो आईपीसी के झूठे मुकदमे हैं उसमें क्या होता है, हस्बैंड और उसकी पूरी फैमिली को इसमें एक्यूज्ड बना लिया जाता है। बहुत बार देखा जाता है कि जो बीमार होते हैं ग्रैंड पेरेंट्स, मैरिड सिस्टर्स होती हैं और मैरिड सिस्टर्स के जो हस्बैंड्स हैं उनको भी एक्यूज्ड बना दिया जाता है। इवन जो छोटे भाई बहन होते हैं जो या तो पढ़ रहे होते हैं या फिर अपनी जॉब्स पे लगे होते हैं, बिजनेस कर रहे होते हैं, उनमें उनको भी इन फेक केसेस में इन्वॉल्व किया जाता है। और जो ये क्रिमिनल केसेस हैं, ये वाइफ्स जो हैं जानबूझकर दूर से दूर जो होती हैं जगहें होती है जहाँ पर वो पहले रहती भी ना हो, वहाँ पर जाके वो करती है। मान लो किसी रिलेटिव के यहाँ पर जाके वो अपना एड्रेस बनाती है और वहाँ पर जाके फिर आ, केस इन झूठे केसेस को फाइल किया जाता है, सो that जो हस्बैंड वाली साइड है उनको मैक्सिमम तौर पे हरास किया जाए। तो ये नॉर्मल ट्रेंड है जो देखा जाता है। तो इससे प्रॉब्लम क्या अराइज होती है? तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो क्या होती है कि जो ट्रायल कोर्ट होता है वहाँ पर हर बार हर डेट पे सभी एक्यूज्ड को जाना होता है। एज पर क्रिमिनल लॉ हर एक्यूज्ड को वहाँ पर केस की हेयरिंग के टाइम जाना होगा। तो जो फैमिली मेम्बर जिनका इन केसेस से कुछ लेना देना नहीं है, उनको इवन केसेस के फैक्ट्स भी नहीं पता होते क्या है क्या नहीं, उनको भी इतने दूर दूर प्लेसेस पे जाना बहुत मुश्किल होता है जाने में। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जो बुज़ुर्ग पेरेंट्स होते हैं, ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, बीमार भी होते हैं, उनके पास बहुत मुश्किल हो जाती है कि उनको एक नॉर्मल व्हीकल में ले जाया जाए, बसेस में जाएं, ट्रेन्स में जाएं, तो बहुत ही मुश्किल है। इवन जो मैरिड सिस्टर्स होती हैं, जो कहीं और उनकी मैरिज हुई होती है, वहाँ से उनको आना पड़ता है हर तारीख पे। जो वर्किंग या पढ़ने वाले जो सिबलिंग्स होते हैं, भाई बहन होते हैं, उनको अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़कर वहाँ पर कोर्ट डेट्स में जाना पड़ता है बिना किसी रीज़न के। तो इसमें पैसा भी बहुत ज़्यादा लग जाता है, आने जाने का जो खर्चा है, अपनी एम्प्लॉयमेंट आप छोड़ते हो, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसमें अगर इतनी बड़ी प्रॉब्लम है तो रेमेडी कहाँ पर है, इसमें क्या हो सकता है, क्या इसका सॉल्यूशन है? तो इसका जो सॉल्यूशन है वो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में ही दिया हुआ है, जो एक एक्ट है जिसके थ्रू जितने भी क्रिमिनल ट्रायल्स हैं, जो भी कोर्ट्स का काम होता है, वो सारा का सारा इसी प्रोसीजर कोड के जो थ्रू ही कंडक्ट किया जाता है। इसमें दो सेक्शंस हैं, सेक्शन 205 और सेक्शन 317 सीआरपीसी में। इन दो सेक्शंस के अंडर जो भी रेलिवेंट सेक्शन होगा as per the circumstances stage of case, इनमें एप्लीकेशन लगती है और उस एप्लीकेशन के थ्रू जो ये फैमिली मेम्बर्स हैं इनकी पर्सनल प्रेजेंस जो है कोर्ट से रिक्वेस्ट किया जा सकता है। तो इसमें 205 और 317 में मेजर डिफरेंस क्या है अगर मैं डिस्कस करूं तो 205 क्या बोलता है कि अगर आपको एग्जम्पशन लेनी है किसी भी फैमिली मेंबर की, पर्सनल अटेंडेंस कोई भी एक्यूज्ड है वो अपनी एग्जम्पशन ले सकता है जब तक कि उस केस में जो प्रोसीडिंग्स हैं अभी पूरी तौर पे शुरू नहीं की गई है, या फिर हम बोलें चार्जेस जो है अभी तक फ्रेम नहीं हुए हैं जिस मजिस्ट्रेट के पास अभी आपके केस के, वहाँ पर आप 205 की एप्लीकेशन लगा सकते हो। मीन्स स्टार्टिंग होती है जब केस की, जब केस पूरा प्रॉपर चल जाता है, ट्रायल शुरू हो जाता है, चार्जेस फ्रेम हो जाते हैं, अगर उस वक्त आपको कोई भी एग्जम्पशन लगानी है पर्सनल एग्जम्पशन की एप्लीकेशन, तो वो लगेगी सेक्शन 317 में, पहले 205 में और बाद में 317 में। तो कोई भी सेक्शन हो आप इसमें एप्लीकेशन आप अपनी लगा सकते हो। अब बात होती है कि क्या लिख सकते हैं इस एप्लीकेशन में। तो इस एप्लीकेशन में आपको लिखना है कि आपको पर्सनल एग्जम्पशन चाहिए, कौन-कौन से फैमिली मेम्बर्स हैं जिनकी आप एग्जम्पशन अप्लाई कर रहे हो, क्या उनके रीजंस हैं। आप लिखिए कि हाँ जी कोई मेडिकल रिक्वायरमेंट है, उनको वहाँ नहीं जाना बोला गया है डॉक्टर के द्वारा, या कोई एम्प्लॉयमेंट का इशू है, या कोई पेपर एग्जाम्स वगैरह होते हैं, कोई एजुकेशनल जो है डिफ़िकल्टी है कोई भी, तो इस तरह के आप सारे डॉक्यूमेंट्स भी उस एप्लीकेशन के साथ लगा सकते हो। और बहुत बार कोर्ट्स जो है इसको एक लिबरल व्यू लेके डिसाइड भी करती हैं और पर्सनल तौर पे उनको एग्जम्पशन मिल जाती है। तो ये सब आप चीज़ें एप्लीकेशन में लिख सकते हो। तो एक क्वेश्चन उठता है कि ये रेमेडी जो है क्या सिर्फ फैमिली मेम्बर्स के लिए है? ऐसा नहीं है, फैमिली मेम्बर्स के लिए तो है ही है, प्लस हस्बैंड्स के लिए भी है, क्योंकि सेक्शन 205 या 317 ऐसा नहीं बोलता कि आप हस्बैंड नहीं जा सकते, पर्सनल एग्जम्पशन नहीं ले सकते, ऐसा कुछ नहीं है। बट हाँ, एक जजमेंट आई थी सुप्रीम कोर्ट की, बड़ी फेमस जजमेंट रही है ये, Rajesh Sharma versus state of Uttar Pradesh, 2017 की है ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट। और इसमें डायरेक्शंस दी गई थी कि जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको एग्जम्पशन कोर्ट दे सकती है, उनको एक लिबरल व्यू के थ्रू अगर वो दूर रहते हैं, कोई मेडिकल इशू है, कोई और इशू है, तो वो एग्जम्पशन जो है कोर्ट, मजिस्ट्रेट कोर्ट जो है दे सकता है। ऐसी सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी थी, डायरेक्शंस दी थी, और ये बाद वाली जजमेंट के थ्रू भी कभी आज तक ओवररूल नहीं हुई हैं। तो हस्बैंड भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई ऐसा बार नहीं है, बट हस्बैंड्स को एग्जम्पशन जो है कभी कभार ही लेनी चाहिए, कोई बहुत ही एक्सट्रीम जब अर्जेंसी हो या कोई ऐसी चीज़ हो जो बियॉन्ड कंट्रोल हो। हर बार अगर एग्जम्पशन लोगे तो कोर्ट कई बार नहीं भी देते एग्जम्पशन। फैमिली मेम्बर्स को मोस्टली कोर्ट जो है एग्जम्पशन दे सकते हैं और उनकी हरासमेंट आप इस वे में सेव कर सकते हो। तो ये था मेरा वीडियो अबाउट पर्सनल एग्जम्पशन। और बाकी के वीडियोस में आप देख सकते हो जो भी फॉल्स केसेस के रिगार्डिंग मैंने डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज उठाए हैं, उनको आप पढ़ सकते हो, देख सकते हो। और अगर आपको कोई लगता है कोई फीडबैक है, कोई क्वेरी है आपकी, तो आप इन कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे शेयर कर सकते हो। Thank you दोस्तों।